constant की power function मतलब a to the power x तो a की power x का आपका a की power x log a होता है standard differentiation लेकिन अगर आप क्या करते हो variable की power constant मतलब जैसे x की power n है तब आपका nxn-1 होता है और constant की power constant है तब आपका 0 होता है क्योंकि overall system आपका constant produce होगा लेकिन जब variable की power variable हो है तब आप क्या करते हो तब ना तो आप उसको a की power x का formula लगा सकते हो ना तो आप x की power n का formula लगा सकते हो ठीक है तो हम करें क्या हमार पास सिर्फ एक ही राश्ता बजता है कि हम दोनों side में log ले लेते हैं और वो system थोड़ा simplified में दिखता है फिर बाद में हम लोग differentiate करेंगे वेदर वहाँ पर division लगाना हो या multiplication रूल लगाना हो जो भी रूल लगाना हो आप proceed करोगे जैसा system आपको नजर आएगा ठीक है after simplification now taking क्योंकि यहाँ variable की power variable है है न तो यह सिर्फ और सिर्फ लेग ही किया जा सकता है तो taking both side taking both side log और यह log का मतला होता है log with base e so that is log of cos of x की power y that is equals to log of cos of y की power x हो गया यह property से power पीछे जाती है log की property से so that become log of cos x and that is equals to x times log of cos y ठीक है अब यह अब यह अब जो इतना simplify होना था हो गया है अब differentiating with respect to x तो differentiating with respect to x तो क्या करेंगे हम लोग d by dx of y times log of cos x and that is equals to d by dx of x times log of cos y हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखिए एक function y है दूसरा function आपका log cos x है तो आप क्या करेंगे प्रोड़क्ट रूल लगा देंगे है ना तो y d by dx of log of cos x and plus log of cos x d by dx of y हो गया ठीक है similarly आप राइट हम साइड में देख लीजिए यहाँ पर भी आपके पास प्रोड़क्ट आफ function एक से एक से दूसरा log cos y है तो क्या हो जाएगा first d by dx of log of cos y and plus log of cos y d by dx of x ठीक है अब देखिए यहाँ पर आपका जो log है यह x का function नहीं है और log x का function नहीं है तो वहाँ पर हमें chain rule लगाना पड़ेगा ठीक है क्योंकि function आप function के case आ गई log of cos x है मतब यहाँ पर जो sequence होगा x अगर कोई value place करते हो तो cos operate करेगा जो value output होगी उसे log operate करेगा मतब यह sequence हो गया यह outer function है log ठीक है is y times अब log का differentiation क्या हो जाएगा आपका 1 by 1 by whatever inside the log ठीक है log के अंदर क्या है cos है तो cos नीचे आ जाएगा फिर किसका differentiation होगा अगले step में cos का differentiation होगा जो minus sign होता है minus sign ठीक है तो यह sequence हो गया differentiate करने का अच्छा यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा आपका plus का log of cos x और dy by dx हो गया dy by dx ठीक है यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पे और ध्यान दीजिए यह operator d by dx है लेकिन log जो है यह y का function cos of y का function है तो यहाँ पे adjust करना पड़ेगा d by dy और फिर dy by dx करना पड़ेगा तो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे x times d by dy of log of cos y और dy by dx हो गया dy by dx और यह चीज़ d by dx of x 1 हो जाएगा तो plus of log of आपका cos of y हो गया ठीक है तो यहाँ देख लेजिए sin upon cos 10 होता है और यह minus है तो minus y 10 of x हो गया ठीक है और उसके बाद फिर plus log of cos x dy by dx that is equals to x और यहाँ पे फिर chain rule लग जाएगा log differentiate होगा cos differential और फिर y जैसे वहाँ पे किये थे हैं तो यह हो जाएगा आपका 1 by cos y और फिर आ हो जाएगा minus sin y dy by dx and plus log of cos y यह आपका क्या हो गया minus y of 10x plus log of cos x that is equals to यह 10 और पार्सली यहाँ पे है और पार्सली आपका यहाँ दिवाई बाद इस छूड़ गया था पार्सली यहाँ पे है ना तो दोनों ही आप collect कर लिजी एक तरफ तो क्या हो जाएगा dy by dx का कोफिसेंट dy by dx का जो कोफिसेंट नजर आएगा यह आजाएगा आपका log of cos x और इधर से क्या आने वाला है ठीक है x plus का x और tan of y यह कोफिसेंट हो गया अच्छा जो नहीं कोफिसेंट था यह वाला टर्म और यह वाला टर्म यह without dy by dx है तो उनको एक तरफ कर लेंगे that become log of cos y and plus y tan x फिर क्या करोगे next step में इस चीज से divide कर दोगे यह नीचे आजाएगा आपका log of cos x plus x tan y ठीक है और यह यह यहाँ से remove हो जाएगा तो that is your dy by dx तो थोड़ा patience बनाए रखिए यह exercise या in type के question थोड़े से patience की जुरत होती है तो आप patience बना के रखिए rule follow करते जाएगे step से मट डरिये कि 10 step हो रहे है 15 हो रहे है 20 हो रहे है number of step से मट डरिये आप करते जाएगे you get the answer